सीढ़ियाँ बेशक उन्हें मुबारक जिन्हें छत तक जाना है। सीढ़ियाँ बेशक उन्हें मुबारक जिन्हें छत तक जाना है, अपनी तो मंजिल है आसमां, रास्ता भी खुद ही बनाना है। नमस्कार साथियों। साथियों, जिस घड़ी का इंतज़ार था वो घड़ी आ गई है। आपका एमपी बोर्ड वाले स्टूडेंट के लिए बात कर रहा हूँ। आपका टेंथ और ट्वेल्थ का जो वार्षिक परीक्षा है, एनुअल एग्ज़ाम है, उसका टाइम टेबल आ चुका है और आपकी जो परीक्षाएं जो होगी वो स्टार्ट होने वाली हैं। अगर मैं कहूँ कि आपकी जो है हाई स्कूल की जो परीक्षा है वो 18 फरवरी से स्टार्ट हो रही है। हाई स्कूल वाले बच्चों की 18 फरवरी से स्टार्ट हो रही है और हायर सेकेंडरी जो 12वीं है उनकी जो एग्ज़ाम जो है वो एग्ज़ाम स्टार्ट हो रही है 17 फरवरी से। मतलब आपकी 17 फरवरी से हायर सेकेंडरी वालों की और 18 फरवरी से एग्ज़ाम जो स्टार्ट होने वाली है वो 10वीं वालों की, टेंथ की। टाइम टेबल नोट कर लीजिएगा बच्चों, नियमित, स्वाध्यायी, दृष्टिहीन, मूकबधिर सभी बच्चों के लिए ये वाला टाइम शेड्यूल है। टाइम रहेगा आपकी एग्ज़ाम का 10 से 1 बजे तक, 10 से 1 बजे तक टाइम शेड्यूल रहेगा आपकी एग्ज़ाम का। और पहला पेपर जो है, अगर मैं कहूँ कि 10वीं वालों के पहला पेपर कौन सा है, तो 10वीं वालों के पहला पेपर होगा हिंदी का। किसका होगा? हिंदी का। और ये हिंदी का पेपर जो है बेटा जी 18 तारीख को है, 18 तारीख को। मैं आपसे कहना चाहूँगा, अगर आज से गिने, आज जो है आपके पास आज 22 नवंबर है, टाइम टेबल जारी हुआ है आपका, और आज से अगर टाइम देखें तो लगभग 85-86 डेज हैं आपके पास, 85-86 डेज। इन दिनों में आपको ज़बरदस्त तरीके से तैयारी करना, ये दिन बचे हैं और इन दिनों में आपको ज़बरदस्त तरीके से तैयारी करना है। पिचासी छियासी दिन बचे, क्योंकि आपके पास 8 दिन तो बचे हैं नवंबर के, 31 डेज़ हैं आपके पास दिसंबर के, ठीक है, और, अ, 31 डेज़ हैं आपके पास जनवरी के, और लगभग 15-16 दिन जो हैं अगर बचे हैं इसके फरवरी के, तो आपके पास अगर ये काउंट करोगे तो 8 और 8 16 और 3 3 6, 7 और 1 8, लगभग 86 डेज़ आपके पास बचे हैं। 86 डेज़, 86 डेज़ में आपको ज़बरदस्त तैयारी करनी, मतलब 3 महीने भी आपके पास पूरे नहीं है, 3 महीने में भी 4 दिन कम पड़ गए हैं। और इसी बीच आपको प्रैक्टिकल एग्ज़ाम भी देनी है, प्री बोर्ड एग्ज़ाम भी देनी है, और प्रैक्टिकल एग्ज़ाम, प्री बोर्ड और हाफ ईयरली एग्ज़ाम भी देनी है। सारी एग्ज़ाम भी आ गई हैं, तो आपके लिए एक एक दिन कीमती है। आप हाफ ईयरली एग्ज़ाम दो तो बड़े संभल के अच्छी तैयारी करके दीजिएगा, प्री बोर्ड एग्ज़ाम देना है अच्छे से दीजिएगा, तैयारी जारी रखिए बस। अब अब एक एक दिन आपका कीमती है, तो नोट कीजिए, शुक्रवार को आपको अठारह दो, अठारह फरवरी को हिंदी का है, फिर गणित का हो जाएगा आपका पेपर, दूसरा पेपर 22 तारीख को है, छुट्टियां भी हैं वैसे, जिनके उर्दू है उनका 24 तारीख को है। शनिवार को हो जाएगा आपका सामाजिक विज्ञान का, है ना, छब्बीस को हो जाएगा। फिर दो तीन को हो जाएगा विज्ञान का, दो मार्च को, पाँच मार्च को हो जाएगा अंग्रेजी का, और आठ मार्च को हो जाएगा संस्कृत। मतलब आपकी आठ मार्च को तो एग्ज़ाम खत्म हो जाएगी भैया, आठ मार्च को आपकी एग्ज़ाम खत्म हो जाएगी। और ये टाइम टाइम शेड्यूल है जो माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल ने जो जारी किया है। नोट कीजिएगा बेटा, स्क्रीनशॉट लीजिएगा इस टाइम टेबल का। ये दसवीं का है, कक्षा दसवीं का टाइम टेबल है, स्क्रीनशॉट लीजिएगा। फिर चर्चा करते हैं बारहवीं की टाइम टेबल की। ये दसवीं का टाइम टेबल है, अट्ठारह तारीख से स्टार्ट हो रही है और ख़त्म हो जाएगी आठ तारीख को संस्कृत जिनके है। बाकी जिनके जो अलग सब्जेक्ट है, जैसे ये नेशनल स्किल्स क्वालिफिकेशन, ये इनका दस तारीख होगा, एक नौ तारीख को भी पेपर है। मूक बधिर छात्र छात्राओं के लिए पेंटिंग वगैरह जो है ये सब्जेक्ट हैं। तो मेनली जो सब्जेक्ट रहते हैं वो छः सब्जेक्ट तो वो यहीं तक ख़त्म हो रहे हैं। ओके, बढ़े आगे। चलिए अब मैं बात करूं कक्षा बारहवीं के बच्चों के टाइम टेबल की। ये है भैया कक्षा बारहवीं का टाइम टेबल, बारहवीं का। और ये बारहवीं का व्यावसायिक पाठ्यक्रम वोकेशनल, व्यावसायिक मतलब वोकेशनल, तो वोकेशनल वालों के और सभी के लिए यही टाइम टेबल रहेगा। हायर सेकेंडरी सर्टिफिकेट एवं हायर सेकेंडरी व्यावसायिक पाठ्यक्रम परीक्षा नियमित स्वाध्यायी दृष्टिहीन मूक बधिर दिव्यांग छात्र सहित सभी के लिए ये टाइम शेड्यूल है 2022। ओके, 10 बजे से 1 बजे का टाइम रहेगा आपका परीक्षा का। और हाँ, एक चीज़ और है, आपको साढ़े आठ बजे रिपोर्टिंग करनी रहेगी एग्जाम में, साढ़े आठ बजे पहुँचना रहेगा, रिपोर्टिंग करनी रहेगी, क्योंकि थर्मल स्कैनिंग वगैरह वो सारे कोविड नाइन्टीन के नियमों का पालन होगा, तो समय पर पहुँचना रहेगा, इसलिए समय पर पहुँचे। चलिए, तो ये कक्षा बारहवीं का टाइम टेबल है, ठीक है। पहला पेपर जो है बारहवीं वालों के किसका है भैया? पहला पेपर है अंग्रेजी का, है ना। गुरुवार है सत्रह दो, सत्रह फरवरी को अंग्रेजी का हो जाएगा। शनिवार को उन्नीस दो है, इस दिन हिंदी का हो जाएगा। सोमवार को जो पेपर है ये फिजिक्स वालों, साइंस वालों की फिजिक्स का, आर्ट्स वालों के अर्थशास्त्र का, वोकेशनल वालों के ये पेपर हैं, ठीक है। ये अलग-अलग पेपर ये भी हैं। और तेईस फरवरी को बायोटेक्नोलॉजी भारतीय संगीत का पेपर, जिनके जो सब्जेक्ट हैं बायोलॉजी है चौबीस तारीख को, पच्चीस फरवरी को है राजनीति शास्त्र और वोकेशनल का है। और अब जो है ये अगला ये जो पेपर है केमिस्ट्री का हो जाएगा भैया अट्ठाईस फरवरी को, मतलब अट्ठाईस फरवरी को तो आपकी केमिस्ट्री नहीं पड़ जाएगी, अट्ठाईस फरवरी को केमिस्ट्री का पेपर है। मैथमेटिक्स का है तीन मार्च को, मैथमेटिक्स का तीन मार्च को है। फिर चार मार्च को समाजशास्त्र, मनोविज्ञान ये वाले पेपर हैं, ठीक है। और सात को इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिसेस, नौ तीन को भूगोल, क्रॉप प्रोडक्शन, ये जो भी है वोकेशनल के हैं सब्जेक्ट। दस तीन को उर्दू मराठी और ग्यारह तीन को N C N S Q F national skills qualification framework के समस्त विषय शारीरिक शिक्षा और संस्कृत का पेपर बारह तीन को ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, तो जिनकी अगर जैसे साइंस स्ट्रीमिंग है, साइंस स्ट्रीमिंग की बात करें तो अपना जो पेपर चालू हो जाएगा हिंदी अंग्रेजी यहाँ हो जाएगा, फिजिक्स का हो जाएगा, बायोलॉजी का यहाँ हो जाएगा और केमिस्ट्री का यहाँ हो जाएगा और मैथमेटिक्स का यहाँ, मतलब तीन मार्च तक तो फ्री हो जाओगे, तीन मार्च तक तो फ्री हो जाओगे। चलिए, तो ये है time table, time schedule, note कीजिएगा, स्क्रीनशॉट लीजिएगा और आज से ही टाइम टेबल बना के पढ़ाई चालू कर दीजिएगा। आज से ही टाइम टेबल बना के पढ़ाई चालू कर दीजिएगा भैया, नहीं तो ये समय वापस नहीं आएगा। भरोसे नहीं बैठे रहे। पिछले साल तो क्या हुआ था, एग्ज़ाम वगैरह लेट हो गए थे अप्रैल में और फिर प्रॉब्लम से कुछ क्रिएट हो गई थी। इस साल जो है एग्ज़ाम होगी, टाइम शेड्यूल जारी हो चुका है और अपनी तैयारी चालू कर ले। ठीक है, इसमें जो है जो ये टाइम टेबल, ये नोटिफिकेशन है और नोटिफिकेशन आपको कहीं ना कहीं से पीडीएफ से मिल ही जाएगा। ये सारी चीज़ें व्हाट्सअप वगैरह पे आ ही जाएगी आपके पास, आपके स्कूल वाले अवेलेबल करवा देंगे। तो ये सारे सारी चीज़ें लिखी हुई इनको एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा। सारे नियम वगैरह लिखे हुए, क्या क्या सूचनाएं हैं, ये सब लिखा हुआ है। ये चीज़ें हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। निर्देश दे रखिए, ये निर्देश पढ़ने जरूरी है कि परीक्षा केंद्र पर समस्त विद्यार्थियों को थर्मल स्क्रीनिंग की जाएगी, अतः समस्त परीक्षार्थियों को परीक्षा कक्ष में प्रातः साढ़े आठ बजे, आठ तीस बजे तक उपस्थित होना अनिवार्य है। परीक्षा प्रारंभ होने के निर्धारित समय के पंद्रह मिनट पूर्व के पश्चात किसी छात्र को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। ध्यान रखना, पंद्रह मिनट के पश्चात किसी को प्रवेश नहीं दिया जाएगा, इसलिए समय पर पहुंचे एग्जाम देने के लिए। परीक्षा केंद्र पर सभी छात्रों को अपने नाक, मुंह को मास्क, नकाब, कपड़े से ढककर रखना एवं फिजिकल डिस्टेंस नियमों का पालन सुनिश्चित करना अनिवार्य होगा। परीक्षार्थी अपने साथ हैंड सैनिटाइजर की छोटी बोतल अवश्य रखें। अभिभावक अपने बच्चों को कोविड नाइन्टीन संक्रमण से बचने के लिए उनके द्वारा बरती जाने वाली सावधानियों के बारे में जानकारी देंगे तथा यह भी सुनिश्चित करेंगे उनके बच्चे बीमार न हो। परीक्षार्थी यथासंभव स्वयं का पेयजल बोतल में लेकर आए। सर्व संबंधित इस कार्यक्रम को कृपया भलीभांति नोट कर ले। परीक्षा काल में शासन द्वारा यदि कोई सार्वजनिक अथवा स्थानीय अवकाश घोषित किया जाता है तो भी परीक्षाएं यथावत कार्यक्रम अनुसार संपन्न होगी। नियमित परीक्षार्थियों की प्रायोगिक परीक्षाएं उनके विद्यालय में दिनांक कब होगी? बारह फरवरी से, मतलब बारह फरवरी से ये प्रैक्टिकल एग्जाम चालू हो जाएगी। बारह फरवरी से पच्चीस मार्च दो हज़ार बाईस एवं स्वाध्यायी छात्रों की प्रायोगिक परीक्षा उन्हें आवंटित परीक्षा केंद्र पर दिनांक अठारह फरवरी से बीस मार्च दो हज़ार बाईस के बीच होगी। मतलब ये समझ लीजिए कि बाईस बारह फरवरी से एग्जाम स्टार्ट हो गई, बारह तेरह चौदह पंद्रह सत्रह सत्रह से पहले पहले जो गवर्नमेंट स्कूल है उनमें एग्ज़ाम हो जाएगी। जो नियमित विद्यार्थी हैं उनकी एग्ज़ाम जो है हो जाएगी। मेरा मानना है बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह तक के बीच में हो जाएगी, है ना। बाकी अगर समय नहीं रहे तो बाद में यहाँ तक ले सकते हैं, वैसे पच्चीस मार्च दो हज़ार बाईस तक।
है ना। 12 फरवरी से 25 मार्च 2022 तक प्रायोगिक परीक्षा संपन्न होगी। परीक्षा केंद्र पर समस्त परीक्षार्थी को परीक्षा कक्ष में प्रातः नौ तीस बजे उपस्थित होना अनिवार्य होगा। परीक्षा कक्ष में प्रातः नौ पैंतालीस बजे के पश्चात किसी भी छात्र को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। क्या है, नौ तीस बजे तो उपस्थित होना ही है। अब आप नौ पैंतालीस, आपकी एग्जाम चालू हो रही दस बजे, लेकिन नौ पैंतालीस के बाद में किसी को एंट्री नहीं दी जाएगी। तो नौ तीस से पहले पहले पहुंचने पहुंचना है। वैसे टाइम दिया गया है साढ़े आठ बजे, क्योंकि सारी चीज़ें प्रोसेस करनी रहती है तो टाइम लग जाता है, थर्मल स्क्रीनिंग वगैरह ये सब। परीक्षा प्रारंभ होने से दस मिनट के प्रातः नौ पचास बजे से पूर्व छात्रों को उत्तर पुस्तिका एवं पाँच मिनट मिनट के नौ पचपन बजे प्रश्न पत्र दिए जाएंगे। मतलब जो पेपर है वो नौ पचपन पर दे दिया जाएगा और उससे पहले उत्तर पुस्तिका दे दी जाएगी नौ पचास पर। मंडल आवश्यकता होने पर तिथि एवं समय में कभी भी बिना पूर्व सूचना के परिवर्तन कर सकता है, किंतु संचार माध्यमों से संसूचित करेगा। हाई स्कूल एवं हायर सेकेंडरी के नियमित एवं स्वाध्यायी छात्रों के लिए प्रायोगिक विषयों को छोड़कर समस्त विषय के प्रश्न पत्र अस्सी अंक के होंगे। ध्यान रखना, सभी प्रश्न पत्र कितने होंगे? अस्सी अंक के होंगे। बीस नंबर का जो प्रोजेक्ट वर्क करवाया जाएगा वो उसके नंबर रहेंगे। स्वाध्यायी छात्रों के लिए अस्सी अंकों का होगा, लेकिन अस्सी को सौ में कन्वर्ट करके उनकी अंक सूची बनाई जाएगी, ये होगा। तो ये है स्वाध्यायी छात्रों के लिए, ठीक है। तो ये टाइम टेबल जारी हो चुका है और इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। आपके जो पेपर हैं स्टार्ट होने वाले हैं, कब से स्टार्ट हो रहे भैया? सत्रह फरवरी से। सत्रह फरवरी से स्टार्ट है कक्षा बारहवीं के पेपर। जिस घड़ी का इंतज़ार था वो घड़ी आ गई, है ना। ये निर्देश जो अभी अपनों ने पढ़े थे वो क्यों निर्देश दे रखे हैं। ये दसवीं का टाइम टेबल। तो मेरे हिसाब से अब आप जाग जाइए, जागना चालू कर दीजिए। एक टाइम शेड्यूल बनाइए कि अपने को इतने दिनों में ये ये टॉपिक करने हैं, और दिसंबर से पहले पहले तो सारे टॉपिक हो ही जाने चाहिए। जनवरी आपके लिए होना चाहिए रिवीजन के लिए, रिवीजन मस्ट होता है वापस, रिवीजन का टाइम होना चाहिए जनवरी महीने में रिवीजन। तो आप सोच लीजिए कि आपके पास कितना टाइम है, बहुत कम समय बचा है। ऐसा भी होगा कि कई टॉपिक तो आपने छुए भी नहीं होंगे, तो बस अब समय नहीं बचा अपने पास, है ना। रात दिन तैयारी कीजिए, समय बिल्कुल भी मत बिगाड़िए। मॉर्निंग में पाँच बजे उठिए, पाँच बजे से सुबह आठ नौ बजे तक जो पढ़ाई होती है वो बहुत बेस्ट पढ़ाई होती है, बहुत अच्छी पढ़ाई होती है, बहुत अच्छे याद होते हैं उस टाइम पर, ठीक है। तो मेरा मानना है नेक्स्ट वीडियो में फिर नेक्स्ट सजेशन कुछ भी देंगे आपको कि एग्ज़ाम में आपको कैसे लिखना है, कैसे प्रिपरेशन करना है, किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो साथियों मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।